हेलो फ्रेंड्स आज हम यह वाला जूता बनाने वाले हैं इसको कैसे बनाते हैं और यह मैंने मल्टी कलर में बनाया है और बची हुई उन से बनाया है जो थोड़ी थोड़ी उन हमारी बच जाती है उससे मैंने इसको तयार किया है और एक कलर मैंने इसमें बेस कलर रखा है ज और यह बहुत इजी है इजी वे में बनाया है मैंने बिगनर्स भी इसको पढ़ी आसानी से बना सकते हैं देखिए एक उल्टा एक सीधा फंदा बुनते हुए मैंने इसको कम्प्लीट किया है और यह अंगुठे वाला है यह सोक्स हमारा अंगुठे वाला है और बहुत से इसका फिटिंग आता है आज हम इसको पनाएंगे चली सुरू करते हैं इसको बनाना इसके लिए मैंने दस नंबर की सलाइया ली है और बची हुई उन ली है देखिए अगर आपके पास थोड़ी है बची हुई उन तो उसको पहले ही दो हिस्सों में बाट ले जिससे बहुत थोड़ा था इतना मैंने एक मतलब जो भी उन था उसको मैंने दो जगा किया तो एक सोक्स के लिए हमारा इतना उन बना तो इसमें मैंने जो लगाया है तो इसमें मुझे परियाप्त पता चलिया कि मुझे एक सोक्स में कितना उन लगाना है तो अगर जादा करते हैं तो सबसे पहले हम फंदे डालना शुरू करेंगे हम फंदे डालने के लिए हम डबल उन कर लेंगे जो हमारा बेस कलर रहेगा उससे हैं तो हमने यहां पर डबल उन कर ली है इस तरीके से और अब हम यहां पर फंदे डालेंगे तो देखिए फंदे डालने के लिए आप यहां पर एक नोट बना ले अगर आप नोट नहीं बनाते हैं तो आप मैं जिस तरीके से डाल रही हूं आप उस तरीके से भी डाल सकते हैं सबसे पइशे को आपक्षी को सबाएं करते हैं कि इस था लाइंगे ऑर रीच और, यह सबसे पहल दूँ हमिश्प्लाई के कि ईद्खोड़े और एथा और Candice सेना कविश्प आकपक कि शेकर दूँ आप अपनी सुभिधा के अनुसार कैसे भी डाल सकते हैं, जैसे फंदे आपको ढालने आते हैं, वैसे फंदे आप इसमें बना सकते हैं, इस तरीके से, यहां पर मुझे 50 फंदे चाहिए, तो मैं 50 फंदे अपने कम्प्लीट कर लेती हूँ, 50 फंदे, इस टरीके से देखिए मैं 50 फंद बना लेती हुँ अपनी quiet पूरी sall seller hereda have a 50 फंद बना लिया है sallл har Tiger 55 मेरे हाँ पर complete है तो अब हम अपनी first row करेंगे किस तरीके से करेंगे देखिए और इसको करने से पहले हम सबसे जो center काğ में है होंब आपना arguing deeper लगा लेते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोना, सत्रा, अठारा, उन्निस, बीस, इकिस, बाईस, तेईस, चोविस, पच्चिस यह हमारे 25 फंदे हो गए, तो हम यहां पर एक मारकर लगा लेंगे, अगर आपके पास मारकर नहीं है, तो सेप्टी पिन भी यूज कर सकते हैं, और अगर सेप्टी पिन यूज नहीं करना चाहते हैं, तो आप उन से बना करके, एक फंदा बना ले, लोग बना ले, उसको भी ह दूसरे फंदे हो हम उल्टा बनेंगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बनेंगे, फिर फंदा अपनी तरफ और एक फंदा हम उल्टा बनेंगे, धागा पीछे एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा, धागा पीछे एक फंदा सीधा, धागा इसी तरीके से हम अपनी सलाई को जहां तक हमारा मारकर लगा हुआ है उससे दो फंदे पहले तक हमें इसी तरीके से करना है कि एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा बनाते हुए हम इसको कंप्लीट करेंगे लेकिन मारकर से दो फंदे पहले तक कि अधिये हैं, हम ने यहां टक बुन लिया है इस तरीके से इह हमारा मारकर है, वो मारकर से पहले हमारे दो फंदे राई गए हैं तक है is बनेंगे यह हमारी रोंग साइड है तो हमारा उल्टा आएगा दो फंदे हमने इधर के उल्टे बुन लिए मारकर इस साइड ले लेंगे कि और दो फंदे हम इधर से उल्टे बनाएंगे इंच पंदे हम नें उलटे बना लिए दधा का पीछे देखिए य sono हमें के लिए सुरूआत करेंगे। क्योंकि हमें दोनों साइड सेम चाहिए तो यह हमारा सीधा था है तो हम सीधा बुनेंगे और अपनी आखे का पैटन को एक सीधा एक उल्टा से शुरू करेंगे इसी तरीके से पूरी रो को हम कम्प्लीट कर लेते हैं फर्स्ट रो हमारी कम्प्लीट हो गई है अब हम सेकंड रो करेंगे तो पहला फंदा बिना बुना ले लेंगे और देखेंगे कि हमारा ये सेकेंड फंदा उल्टा है या सीधा है तो हमारा ये सेकेंड फंदा जो है सीधा है धागा पीछे करके हम इसको सीधा बुनेंगे धागापनी तरफ करेंगे उल्टा देखें जो फंदा हमारा फरस्ट रो में इधर सीधा था वो इधर उल्टा हो जाएगा जो इधर उल्टा था वो इधर सीधा हो जाएगा आप इस चीज का विशेज ध्यान रखें आप फंदे को देख लें कि उल्टा है इधर से या सीधा है तो उसी हिसाब से आप इसको बनाएं कंटीनी करें कि बिल्कुल आसानी से बना पाएंगी आप इसको बहुत सरल है यह बनाना और आप किसी भी साइच के लिए आप इसको बड़ी आसानी से बना सकते हैं देखिए हम यहां तक आ गए है और यह हमारा बीच का सेंटर का है और यह जो चार फंदे हैं दो फंदे मार करके इधर के और दो फंदे मार करके इधर के हम इने सीधी तरब से सीधा ही बनाएंगे तो यह हमारा फंदा उल्टा था इधर का तो हम यह वाला सीधा बुनेंगे लेकिन उससे पहले हमें यहाँ पर एक फंदा बढ़ाना है देखिए यह हमारे चार फंदे हैं यह सेंटर के फंदे हैं दो इस साइट के दो इस साइट के और दो इस साइट के तो हमें यहाँ पर फंदा बढ़ाना है तो हम फंदा बढ़ाने के लिए देखिए क्या करेंगे इस तरीके से फंदा बढ़ा देंगे एक बार और बता देती कि यह हमारी सीधी साइड है तो यह हमें सीधे ही बनाने और उल्टी साइड से हमें 4 फंदे उल्टे बनाने हैं कि चार फंदे हो गए हमारे से एक मिट मारकर निकाल लेते हैं इधर को क्योंकि गया पारा था इस तरह के से की को मारकर की जगे मैंने ये लूट बना लिया है क्योंकि मारकर डिश्ट्रयप कर रहा था क्योंकि ये मोटा है और यहां पर फंद्स का छीदा बन रहा था तो देख tier हमने here das of the फंद्स मरारा चाहले बडाएंगे हम इ gelmiş अभी कि तप एंज़र लिकता भी तो हम इसको उल्टा है कि और इसको आगे कंटीनिव करते रहेंगे हमारी जो है वो गलते नहीं होना चाहिए जो फनदा सीधा हैो सिधा ही Morgan रहना चाहिए जो उसको उल्टा अजय को ऐसे हम बढ़ा रहे हैं उनको हमें देखना है कि इधर का उलठा है तो इसको आ जाती हो देखिए हमने ये फंदे बना लिए हैं और ये वाला फंदा हमारा वो है जो हमने अभी बढ़ाया था तो हमारा इधर का इस्टिच जो है ये सीधा है तो हम क्या करेंगे धागा आपनी तरफ करके बढ़े हुए फंदे को उल्टा बनाएंगे क्योंकि हम इहाँ पर एक फंदे का पेटरन हमें हर बार चेंज करना है देखिए ये हमारा बीच का है सेंटर दो फंदे इधर के एदर इदर के इनको हम उल्टी तरफ से उल्टा और सीधी तरफ से सीधा ही बनाएंगे र सलाई और संभी whipping से उल्टे हınız इंदे हुए तो हम इ इधर आंवने उल्टा बनाया था तो हम इधर भी उसको अल्टा ही बनाएंगे उप को और अगर आहांप एंसे कन्फिूस वो रहे हैं तो आप यह वाले फांदे को देख लें यह वह हमारा सीना है तो इसका मतलब इधर इसका उल्टा आना चाहिए उल्टा बनाएंगे और आगे के pattern को हम अपना नीचे का pattern का देखते हुए उसको आगे फोलो करेंगे सीधा है तो सीधा और उल्टा फंदा है तो उल्टा बुनते हुए हम इसको continue करेंगे या से ही जो भी हमें इसमें changes करने है वो सिर्फ हमें इतने center में करने हैं बाकि हमारी धर के फंदे जो सीधा सीधा बोना जाएगा जो उल्टा है वो उल्टा मुना जाएगा लेकिन बीच के फंद आप हमें हमेंजीं कर लें exhibitedano consult में अपनी क्लес дела रखना है तो चलिंहीं सलाई अपनी पूरी कंप्लीक कर लेती हूं यह सीधा फंदा है यह उल्टा आ गया धागा पीछे करेंगे यह फंदा हमारा इधर सीधी तरफ से सीधा आ गया देखिए यह चार फंदे हमारे सेंटर के हैं तो चार फंदे जो सेंटर के हैं हमें हर सीधी सलाई पे इन दो फंदों के इधर दो फंदों से पहले फंदा बढ एक हंदा हमने पुछली स्राइड लाइता 12 सीध से और एक भर दा हम यह वढ़ा रहे हैं बीच के सीधे cah हंगे चार इंगे हैं इनको भी हम सीधा बिनेंगे invece इन चार फंदों को हमें हमेशाथ सीधा बूलना है सीधी है जैसा कि हमने is व्रोक्स में बनाया है यह ю जो चार फंदे हैं हमारे इसए बंते हुए आ रहे हैं कंटीनियूस सब्सक्राइब आ। जबाते हैंota मेरे से चार फंदे होग है और यह हमारा सीधा है तो हम सीधा भुनेंगे सकूर अगर आप को समझ में नहीं आये कि हमें कौन सा फंदा बना तो आप पीछे वाला पैटरन देख लें एक बार जैसे सीधा है तो यह उल्टा हो जाएगा सीधा है तो यह धरका भी उल्टा हो जाएगा आपको अपना पैटर्न फोलो करना है कि मैं बना लेती हूं और बनाते हुए मैं यहां तक आ जाती हूं चलिए देखे हम उल्टी तरफ से फंदे बुनते हुए आगए अपने सेंटर की तरफ को तो देखे यह फंदा हमारा सीधा है इस फंदे को हम उल्टा बनाएंगे और यह हमारा बढ़ा हुआ वाला फंदा है जो हमने पिछली सलाई पर बढ़ाया का सीधी सलाई पर तो इसको धागा पिछे करके सीधा बनाएंगे आप अपनी इधर के पैटरन को फोलो करते हुए आप इधर को फंदे बनाएं लेकिन बस चार फंदे हमें सीधी तरफ से सीधे बनाने है और उल्टी तरफ से उल्टे बनाने है दाग अपनी तरफ चार फंदे उल्टे मार कर दूसरी सलाई मे लेंगे अब इधर का पैटर्न देखेंगे यह फंदा हमारा सीधा है देखिए यह उल्टा है तो यह हमारा फंदा बढ़ाया हुआ वाला भी सीधा बनेगा तो आप इसको ही फोलो करें आपका पैटर्न बिरकुल भी नहीं कटेगा इस तरीके से इन फंदों को बना लेती हूँ और बनाते हुए वापस मैं अपने शैंटर तक आ जाती हूँ आपको फिर दिखाऊंगी सीधी तरफ से बुनते हुए हम अपने सेंटर की तरफ आ रहे हैं तो देखिए ये सीधा फंदा रहेगा हमारा ये दो फंदे हमारी सेंटर के हैं इस फंदे को भी हम बुन लेते हैं इन दो फंदों से पहले हमें यहां पर फंदा बढ़ाना है यह हम तीसरी बार फंदा यह हमने फंदा बढ़ा लिया बीच के दो फंदे हम सीधे बुनेंगे इधर कर अपनी स्राइब में लेंगे और दो फंदे इधर के फिर से सीधे बनाएंगे कि फिर से हम इधर फंदा बढ़ाएंगे और आगे के pattern को हम वैसे ही follow करेंगे जैसा कि हम करते हुए आ रहे हैं एस तरीके से हमें बस यह ध्यान रखना है जो इन 4 फंदों के दोनों तरफ फंदे बढ़ रही हैं उनको हम इधर के pattern को follow करते हुए बनाएं जैसे हमने इधर देखे सीधा है तो यह उल्टा फिर सीधा आ पहलेगा हमारा प्लाइटर्काटन नहीं कटना चाहिए। इसे को आगे कंटिनिव करते हुए हमें आगे बढ़ाना है यह हमने तीन फंद इधर और तीन फंद इधर बढ़ा लिये हैं हमें टोटल 17-17 फंदे इधर दोनों तरफ बढ़ाने है 17 फंदे हमें इधर बढ़ाने है और 17 ही फंदे हमें इधर बढ़ाने है इस तरीके से 17 फंदे हमें इधर बढ़ाने है 4 फंदे बीच में है और 17 फंदे हमें इधर बढ़ाने है फिर हम बताते हैं आपको कि आगे का कैसे ये बनाना है तो मैं इसको अपना complete कर लेती हूँ और हमें बस यही repeat करना है चार फंदों के दोनों तरफ हमें सीधी तरफ से फंदा बढ़ाते हुए आगे continue अपना बनाना है इसको तो मैं बना लेती हूँ और फिर हम बताएंगे कि इस तरही हो यहाँ भी श्रक्रव enabling Color से सब्सक्राइब इसको Maya मापने सब्सक्राइब सब्सक्राइब सिवेंटीन सब्सक्राइब बढ़ाई है और 17 इस्टिच हमने इदर बढ़ा है यह हमारा सेंटर है यहां पर हमने यह मार्कर लगाया हुआ है उन के धागे का तो हम इससे पता चल जाता है देखिए हमने अपनी सुभिधा के अनुसार अपनी एंपनी यहां पर यह पाटिया वनाई है आप चाहें तो दो एक जोड लिया है और जैसे हम बुन रहे थे एक उलटा-एक सीधा ऐसा ही वुनता हुए हम यहां तक आजा आते हैं कि पहला फंदा ऐसी ही उतार लेंगे कि रागा पीछे करेंगे कि इस तरीके से बुनते हुए हम जहां तक हमारा आधा है यह सेंटर है लूप लगा हुआ है उसके दो फंदे रहने देंगे और बाकि सबी फंदों को हम उल्टा सीधा करते हुए देखिए हम यहाँ पर आ गए हैं सेंटर तक और यह हमारे दो फंदे अभी बचे हुए है तो जैसे हमने अभी तक यहाँ पर फंदे बढ़ाएंगे अभी हमें देखिए मैंने फंदा बढ़ा चर्द लेंगे अब इसके ज़रूरत नहीं है और हम यहाँ से ही वापस हो जाएंगे यहाँ से ही वापस हो जाएंगे पहला हमने बिन्हल Cant, बढ़ा लेंगे जिसमें कि बढ़ाएंगे मैं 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 एक फंद बढ़ा चुकी हूँ और दो फंदे हमें और बढ़ाने है जैसा है हमारा जो फंदा सीधा है तो सीधा बनाएंगे उल्टा है तो उल्टा बनाएंगे कि अलग करने के बाद हमने यहां पर एक फंदा बढ़ा लिया दो फंदे हमें और चाहिए टोटल हमें यहां पर 45 इस्टिच हमें इतने में कर लेने हैं तो मैं बना लेती हूं हम अपने सेंट्र की तरफ आ गएं देखिए बीच की तरफ आ गए हैं और हम यहां पर जैसे हमने पहले एक फंदा बढ़ाया था अलग करने के बाद बैसे ही हम इस बार भी एक फंदा बढ़ाएंगे और यह जो दो फंदे हैं हमारे यह सीधे बुने जाएंगे हम दो फंदे बढ़ा चुके हैं अलग करने के बाद एक फंदा हम और बढ़ाएंगे पहला फंदा बिना बुना ले ले लेते हैं है और हम इन फंदों को इधर की आकोडिंग सीधा उल्टा देखते हुए बुनेंगे कोई भी फंदा हमारा गलत नहीं बुना जाना चाहिए जैसे कि सीधे को उल्टा बना दे उल्टे को सीधा बना दे तो हमें वैसे यहीं बनाना है जैसे हमारा continuous चलता आ रहा है कि दिखेंगे इस बार हम अपना तीसरा फंद बढ़ाएंगे अलग करने के बाद कि इस तरीके से अब हमारे यहां पर यह दो फंदे बचे इनको सीधा बुल लेते हैं इस तरीके से देखें यह हमारे एक साइट में 45 फंदे पूरे हो गए 45 इस्टिच हो गए हमारे यहां पर क्योंकि हमने 25 पैले ही लिए थे और हमने 20 फंदे बढ़ा लिए अब इन फंदों को तो हम बादें बुलेंगे अब हम यहां पर इसको complete कर लेंगे किस तरीके से करेंग यहां से यहां तक का तो इसमें हमें दोनों साइट से उल्टा उल्टा बुनते हुए इसको complete करना है अब हम एक उल्टा एक सीधा फंदा नहीं बनाएंगे इसमें हम कितनी सलाई करेंगे आप मेरे साथ बनाती रहें पहला फंदा मैं ऐसे ही ले लूँगी अब कोई फंदा नहीं बढ़ाएंगे यहां पर कोई भी फंदा नहीं घटाएंगे नहीं बढ़ाएंगे और हम ना उल्टा बुनेंगे ना सीधा बुनेंगे हम सिर्फ उल्टा उल्टा बुनेंगे जो हम एक उल्टा एक सीधा बु कुरेंगे हम सिर्फ उल्टा-उल्टा बुनते हुए इसको अब कम्प्लीट करेंगे कि यहां से हमारा सोल बनना शुरू हो गया है कि इस तरी के से कि लाश्ट के फंदे को हम सीधा बुनेंगे कि अब कि इधार से हम सीधा बुनेंगे पहला हिना बुने लेनेतं or सभी फंदों को उल्टा-उल्टा बुनेंगे कि अब हमें दोनों तरप से उल्टा बुनते हुए है इसको आगे कंटीनी करना है कितना करना है वह मैं आपको अभी पताती हूं इस तरीके से, देखी हमने यहाँ पर अपनी दस सलाईय दोनों तरब से कर लिए हैं, दोनों तरब से काउंट करेंगे तो 10 रोज हो गई, और अगर हम एक से काउंट करेंगे तो हमारी 5 रोज हो गई, तो देखे, 1, 2, 3, 4, 5, यह हमें 5 लाइन मिल गई है इस तरीके से 10 सलाईयों में हमें 5 लाइने इस तरीके की मिली है और यह हमारी सीधी साइड है यह सीधी साइड है इस तरीके से आप देखिए हमें क्या करना है उल्टी साइड आ गए हम जो हमारा यह अंदर वाला साइड है जो हमारी अंदर वारी साइड है यहाँ पर हमें अभी पांच फंदे बंद करने है एक दो तीन चार पांच धीले हाग से बंद करें पांच फंदे मैंने बंद कर ली हैं बाकी आगे उल्टा सीधा बुनते हुए जैसे हमने नीचे बुना है ऐसे ही बुनते हुए हमें दस सलाईया दोनों तरफ से और पांच लाइने एक तरफ से हमें और आगे को करनी हैं इसी तरीके से तो यह जो मैंने पहंदे बंद किये हैं वो इसलिए किये हैं कि यहां पर जो यहां का फंब है यह उन्गलिया है यहां पर चोंच नब आए तो मैं आपको फाइनली बुन के दिखाती हूँ नीचे हमने दस लाइया करी थी दोनों तरब से उपर भी हमें दस लाइया करनी हैं दोनों तरब से हमने अपने इस पैटन को कम्प्लीट कर लिया है देखिए यहां से यहां तक हमारी एक दो तीन चार पांच चेट आठ नो दस लाइने है इस तरीके की और यह दस लाइने हमें 2 तरब से बुनते हुए 20 सलाइयों में हमें कम्प्लीट हुई है यहां पर हमारी जब 5 हो गई ती तो हमने पांच फंदे बंद की ए फिर 5 हमने उपर को बनाई जो इस तरीके का यह हमारा पन के आया है अब हमें क्या करना है इन सभी फंदों को बंद कर देना है बंद करने के बाद इसी तरीके का हमें इधर भी बनाना है इन फंदों का भी सेम इसी तरीके से बुनना है और जिस तरीके से हमने यहाँ पर छटाई की है वैसे हम यहाँ पर छटाई करेंगे पहले तीन फंदे बढ फंदे बंद करेंगे फिर इसको भी इसी तरीके से कंटीनिव करेंगे देखिए जब हम फंदे बंद करेंगे यहां पर तो हमें टाइट हाथ से फंदे बंद नहीं करने हैं हमें धीले हाथ से फंदे बंद करने हैं क्योंकि अगर हम टाइट हाथ से फंदे बंद करेंगे तो यह फंदे सुकर जाएंगे और हमारा जो सोल है वह खिचा-खिचा सा रहेगा तो हमें बिल्कुल सोफ्ट और डीले हाथ से इसको बनाना है बिल्कुल धागा कीचना नहीं है इस तरीके से, देखिए, सभी फंदे हम बंद कर लेंगे, आपको जिस तरीके से भी फंदे बंद करने आते हैं, आप उस तरीके से इन फंदों को बंद कर लेंगे, देखिए, जैसे हमने इसको कम्प्रीट कर लिया है, अब हम इन फंदों को भी वैसे ही बंद करेंगे, सेम प्रोसीजर है, जैसे अब हम दूसरे कलर को लगाएंगे, फिर हम तीन फंदे और बढ़ाएंगे, तीन फंदे बढ़ाने के बाद हम ये दोनों तरफ से उल्टा बुलते हुए बुनेंगे, फिर हमें जैसा हमने यहाँ पर छटाई कर ये फंदों की बंद किया है, और फ देखें, यहाँ पर मैंने ये फंदें यहाँ पर बंद किये थे पांच-पांच, तो अब हम इसको सिलेंगे कैसे, वह बताते हैं, देखें, यह हमारी सीधी साइड है, और यह हमारी उल्टी साइड है, तो हम पहले सूई में धागा डाल लेते हैं, यह जो हमारा है, इस तरीके का, इस कोने को और इस कोने को मिलाएंगे, इस तरीके से, देखिए, इस कोने को और इस कोने को मिलाएंगे, इस तरीके से, हम इसको सिलेंगे, कि धागा पीछे ले जाएं सिलने के लिए अगर पीछे से सिलके लाएंगे तो अच्छे से सिलता हुआ आएगा हम इसको यहां से सिलना बंद करेंगे कि इस तरीके से बंद करेंगे हम इसको कि शिलते हुए कि ध्यान रहे कि कोने से कोना मिलाना है इस तरीके से यह मिला लिया अब देखिए जो हमारा यह वाला पार्ट खुला हुआ है तो उतना हम यहां पर इस तरीके से लेंगे यहां पर इस तरीके से कि आता हुआ हुआ है झाल यह हमने सिल लिया रेड तक अब इसको भी इसको जो हमारा यह साइड है इसको भी हम बंद करेंगे और यहां तक इस तरीके से खीचते हुए देखिए जैसे यह है हम इनको दोनों यह साइड और दोनों यह साइड एक साथ एक फंदे में हम इनको टक करेंगे कि देखिए कि यहाँ पर कि यह हमने चारों साइड एक साथ टक कर लिए यहाँ पर एक हल्व किसी नोट लगा देंगे अब जो यह हमारा हिस्सा बचा है इसको बंद कर लेंगे सबसे पहले हम आगेव का हिस्सा बंद कर रहे हैं आप खीच के ना सिलें इसको अगर खीचेंगी तो यह सुकर जाएगा और आपका जो साइज है उसको यह छोटा बना देगा कि देखिए हमने यह आहे का जो हिस्सा था वह हमने सिल लिया इस तरीके से सीधा करते हैं देखिए आप देखेंगे कि इसमें हमारी चोंच नहीं निकली जैसे चोंच निकल जाती है इसमें चोंच नहीं निकली है एकदम परफेक्ट सेप आई है इसकी यह देखिए यह हमारा सीधी तरब से है यह हमारी चोंच नहीं आई है आप देखिए जो यह हिस्सा हमारा खुला हुआ बचा है यह वाला इसको हम सिल लेंगे यहां तक इसको यहां तक चिल लेंगे और इसको हम इस तरीके से बंद कर लेंगे पूरे को पीछे से बंद कर लेंगे और नीचे का जो सोल बचा हुआ है उसको बंद कर लेंगे नाहीं है इस चलिए मैं बना लेती हूं इसको cidade- देहिए हमारे दोनों स्वक्स रेड़ी हो गए हैं चिर करके कि कमच आải आपको दिखा दो को अडिखेगए आप बनाएं सभी फ्रेंड्स में शेयर करें लाइक करें कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगले वीडियो में थैंक यू